इंडिया के बाहर आपको ये चीजें इतनी सस्ती मिलेंगी। इस आदमी के वाइफ ने इसे ऐसा क्या बोल दिया कि इस आदमी ने बीस साल से अपना मुंह बंद रख रखा है। और कैसे बस आप अपने हाथों को ऐसा करके अपने सामने के किसी भी गिलहरी को अपने वश में कर सकते हो। और मुकेश अंबानी अपने बेटों को कितनी पॉकेट मनी देते हैं। भाई वीडियो इतना मजेदार है कि आप इसे लाइक करे बिना जाओगे ही नहीं। नंबर ट्वेंटी टू, अब तो कॉफी शॉप में भी ए आई यूज होगा। जैसे आपको यहाँ दिख रहा होगा कि ये सब चीजों को ट्रैक करने के लिए कितने अच्छे से फंक्शन करता है। यहाँ तक कि इसमें ये भी बताता है कि कौन सा आदमी कितने टाइम से कैफे में बैठा हुआ है और इस वक्त जो एम्प्लॉय है वो कौन सी ड्रिंक को बना रहा है। वाओ। नंबर ट्वेंटी वन, जिद के भी एक हद होती है जो इस जापानीज आदमी ने तोड़ दी। इस आदमी ने पिछले बीस साल से अपनी पत्नी से बात ही नहीं की, क्योंकि बीस साल पहले इसकी पत्नी ने एक बहस के दौरान इनको अपसेट कर दिया था और तभी उन्होंने फैसला किया था कि ये कभी भी अपनी पत्नी से बात नहीं करेंगे और इन्होंने ऐसा ही किया। नंबर ट्वेंटी, इंसान तो डेडलिफ्ट करते हैं यानी कि वेट्स को उठाते हैं, लेकिन क्या आपने कभी कैट को डेडलिफ्ट करते हुए देखा है? जापान के एक शो में कैट्स को रिकॉर्ड किया गया था भारी भारी फिशेस को डेडलिफ्ट करते हुए, और कैट्स के लिए ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड भी है। और ये डेडलिफ्ट डंबल से नहीं बल्कि दो के जी के फिश को मुंह से उठाकर करते हैं। नंबर नाइनटीन, सुई में धागा डालने का इससे अच्छा तरीका और कुछ नहीं है। आपको एक ब्रश लेना है, उस पर धागा रखना है और नीडल को कुछ इस तरीके से ब्रश के ऊपर प्रेस करना है। ऐसे जो धागा है वो ऑटोमेटिक नीडल में चला जाएगा और आपका काम एकदम आसान हो जाएगा। नंबर एटीन, अक्सर हम अपने आप को कोई टारगेट देते हैं और उसे पूरा नहीं करते। जैसे कि हम बोलते हैं कि आज मैं वॉक पर जाऊंगा, पर कभी जाते ही नहीं। ऐसे में आपको हमेशा इंटरोगेटिव सेल्फ टॉक करनी चाहिए, यानी कि मैं वॉक पर जाऊंगा नहीं बल्कि आपको कहना चाहिए क्या मैं वॉक पर जाऊंगा। ऐसे आप किसी काम को करने के लिए ज्यादा मोटिवेटेड रहोगे। नंबर सेवनटीन, ऑनियन को कट करना कितना मुश्किल है, बट एक बार इस ट्रिक को देखो। ऑनियन को छीलने के लिए एक पीलिंग नाइफ का यूज किया गया है। इसे कोई यूज नहीं करता, बट ये बहुत अच्छे तरीके से ऑनियन को काट सकता है और ये आपके काफी पैसे भी बचाएगा। नंबर सिक्सटीन, चाइना में तीन सौ मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट इंग्लिश की स्टडी करते हैं। कमाल की बात यह है कि अमेरिका, जिसे लिटरली इंग्लिश लैंड कहा जाता है, वहाँ इंग्लिश बोलने वाले लोग भी तीन सौ मिलियन नहीं है। यानी अमेरिका के इंग्लिश स्पीकर से ज्यादा चाइना में बस इंग्लिश लर्नर है। नंबर फिफ्टीन, ये एडवर्टाइजमेंट में देखने से लगता है जैसे कि ये कोई पर्स हो जिसमें रुपए पड़े हुए हैं, लेकिन रियलिटी में ये एक रेस्टोरेंट का एड पैम्पलेट है, यानी कि ये लोगों को लालच दे रहे हैं। प्लस इसमें किसी को ये पैम्पलेट बांटने के लिए धूप में खड़ा भी नहीं रहना पड़ता। नंबर फोर्टीन, सैमसंग के S twenty three ultra phone में सबसे बेस्ट कैमरा फीचर लगे हुए हैं। जैसे कि इस वीडियो को देखो, इस वीडियो में कितना ज्यादा शेक है, लिटरली एक अच्छा वीडियो नहीं आना चाहिए था, लेकिन आप देख सकते हो वीडियो के अंदर कितना ज्यादा कम शेक आया है, जैसे कि कुछ हुआ ही ना हो। नंबर थर्टीन, एवरेज ईबे पर हर वक्त अठारह मिलियन से ज्यादा चीजें सेल पर लगी होती हैं, यानी कि हर रोज भले ही लोग लाखों चीजें ईबे से खरीदते हो, उसके बाद भी हर वक्त नए नए चीजें लिस्ट होती रहती हैं, जिस वजह से ईबे पर हर वक्त अठारह मिलियन से ज्यादा प्रोडक्ट होते हैं। कभी कभी तो ये बीस या पच्चीस मिलियन तक भी पहुंच जाते हैं। नंबर ट्वेल्व, स्नेल बहुत सारे इंटरेस्टिंग जानवर है। ये गैप्स को कुछ इस तरीके से क्रॉस करते हैं। ये अपनी टेल का इस्तेमाल करते हैं जो कि यूजुअली हमें नहीं दिखती क्योंकि वो स्नेल के शेल के अंदर होती है। नंबर इलेवन, आप इस वीडियो में देख सकते हो कि नाइन इलेवन में जब दो प्लेन्स बिल्डिंग में क्रैश होते हैं तो उसके बाद तुरंत कैसे सभी प्लेन्स जो उड़ रहे थे उन सबको वापस लैंड करने को बोला जाता है। और आप देख सकते हो कि पहले कितने सारे फ्लाइट्स जा रहे थे और उसके बाद बस कुछ चंद ही बच गए। नंबर टेन, आप अपने हाथों को हिला के स्क्विरल को कंट्रोल कर सकते हो। सुनने में काफी अनबिलीवेबल लगता है लेकिन ये शायद तक सच है। इसका कोई प्रूफ तो नहीं है लेकिन ऐसे हाथ को मूव करके आप स्क्विरल को सच में खुद के पास बुला सकते हो और उन्हें पेट भी कर सकते हो। नंबर नाइन, अगर आप एक एरिया की काऊ की आवाज को सुनोगे और किसी दूसरे एरिया की काऊ की आवाज को सुनोगे तो वो थोड़ा अलग लगेगी। हाँ भाई, जो काऊ होती है वो अपने रीजनल लैंग्वेज में मूव करते हैं, ऐसे कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है, हालांकि इसका कोई प्रूफ नहीं है। नंबर एट, फिलीपीन का एक आइलैंड है जिसके अंदर एक बड़ी सी लेक है और इस लेक के अंदर एक और बड़ा आइलैंड है और इस आइलैंड के एकदम सेंटर में एक और लेक है। और बात यही खत्म नहीं होती क्योंकि उस लेक के अंदर एक और छोटा सा आइलैंड है। <laughs> वाओ। नंबर सेवन, आपको पता होगा डेड एस डी कार्ड से भी डेटा निकाला जा सकता है लेकिन ये बिल्कुल आसान नहीं होता। इसके लिए पहले एस डी कार्ड को स्क्रैच किया जाता है जिसके बाद इसके अंदर डेटा पॉइंट्स मिलते हैं जिन्हें कुछ इस तरीके से सिस्टम में अलग अलग पिन से कनेक्ट किया जाता है और फिर इन्हीं में से डेटा को रिकवर करके दूसरे एस डी कार्ड में डालते हैं। नंबर सिक्स, पूरे एनिमल किंगडम में स्कंक्स यानी कि ये जानवर सबसे ज्यादा बदबूदार स्मेल छोड़ते हैं सेल्फ डिफेंस के लिए और ये स्मेल इतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग और लास्टिंग होती है कि एक नॉर्मल इंसान एक स्कंक की स्मेल को डेढ़ किलोमीटर की दूरी से ही स्मेल कर सकता है। नंबर फाइव, आपने टोन जीन्स तो पहनी हुई होगी लेकिन ये देखो इन स्टाइलिश जीन्स को आखिर कैसे बनाया जाता है। इसके लिए एक खास तरीके की ट्रिमर जैसी मशीन होती है जिसे ह्यूमन द्वारा ऑपरेट करते हैं और इसमें काफी ज्यादा फैब्रिक वेस्ट निकलता है जो आप यहाँ देख सकते हो। नंबर फोर, इस वीडियो में दो पेंगुइन के ग्रुप आपस में मिल जाते हैं तो बिल्कुल इंसानों की तरह ये बात करने लगते हैं और उसके बाद एक पेंगुइन गलती से दूसरे ग्रुप के साथ चला जाता है तो उसका दोस्तों से वापस लेने जाता है। सच में एनिमल्स कितने इंटरेस्टिंग होते हैं। नंबर थ्री, आज तो लेंस मॉडर्न टेक्नोलॉजी से बन जाते हैं लेकिन पहले इसे बनाने के लिए बहुत ज्यादा मेहनत लगती थी। आप इस वीडियो में देख सकते हो कि एक लेंस को बनाने के लिए कितने सारे प्रोसेस किए जाते हैं और उन्हें कितने सारे अलग अलग केमिकल से साफ भी किया जाता है, तब जाके एक सही यूजेबल ग्लास बनता था। नंबर टू, हो सकता है कि आपने कभी ना कभी सोचा होगा कि मुकेश अंबानी के बेटों को कितने पॉकेट मनी मिलती होगी, यानी कि जब वो छोटे होंगे तब तो भाई उनके मजे ही मजे होंगे, उन्हें जितने पैसे चाहिए वो उतने पैसे उड़ा सकते होंगे। लेकिन ऐसी बात नहीं है। मुकेश अंबानी की वाइफ ने एक इंटरव्यू में बताया था कि जब बच्चे छोटे थे तब उनको वो डेली स्कूल जाते समय बस पांच रुपए ही पॉकेट मनी के तौर पर देते थे, जो काफी कम है खासकर इतने अमीर परिवार के लिए। और वो ऐसा इसलिए करते थे ताकि बच्चों को पैसों का घमंड ना हो और वो बचपन से पैसों की कीमत को समझ सके कि किस तरह उन्हें पैसे बचाने चाहिए और कहाँ कहाँ इस्तेमाल करना चाहिए। और इसी वजह से मुकेश अंबानी के बच्चों को स्कूल में उनके ही दोस्त गरीब या कंजूस कहकर चिढ़ाते थे कि पैसे होने के बाद भी उसे यूज नहीं करते। लेकिन अंबानी जी अपने बच्चों को पैसों की वैल्यू बताना चाहते थे और बार बार तो अंबानी जी ने अपने बेटों को पैसों की अहमियत सिखाने के लिए हद ही पार कर दी। वैसे तो अंबानी जी के पास तीन प्राइवेट जेट हैं, लेकिन जब उनकी बेटी ईशा अंबानी लंदन में पढ़ रही थी तो उन्हें एक लड़का परेशान कर रहा था, तो उन्होंने एटीट्यूड में उससे बोला कि अभी मेरा प्राइवेट जेट आएगा और मुझे यहाँ से ले जाएगा। लेकिन जैसे ही ये बात अंबानी जी को पता चली तो उन्हें लगा कि ईशा में घमंड आ रहा है, इसलिए उन्होंने ईशा से कहा अब तुम्हें खुद ही पॉकेट मनी से पैसे बचाकर यहाँ आना पड़ेगा। लेकिन जब उन्होंने पैसे सेव किए तो इकोनॉमी क्लास की टिकट भी मुश्किल से मिली थी। इतना ही नहीं, वो घर आने के बाद अंबानी ने एक साल तक अपने प्राइवेट जेट को हाथ भी नहीं लगाने दिया। नंबर वन, एक प्रोडक्ट का प्राइस कंट्री के हिसाब से काफी ज्यादा डिफर करता है। आपको पता होगा किसी भी अच्छे फॉरेन कंट्री के मुकाबले इंडिया में प्रोडक्ट सस्ते में मिलते हैं। जैसे कि लेस के चिप्स इंडिया में पांच रुपए के मिलते हैं, लेकिन अमेरिका में स्टार्टिंग प्राइस ही चार डॉलर है, यानी कि करीब साढ़े तीन सौ रुपए। और वहीं अगर इंडियन प्रोडक्ट्स की बात करें जैसे कि कुरकुरे, वो अमेरिका जैसे देश में और भी ज्यादा महंगे होते हैं क्योंकि वो इंडिया से लिमिटेड क्वांटिटी में वहां पर एक्सपोर्ट होते हैं और वहां रहने वाले जो इंडियन है वो उसे काफी ज्यादा कंज्यूम करते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है यू एस ए इंडिया से हर मामले में महंगा है। कुछ चीजें हैं जो कि इंडिया में ज्यादा एक्सपेंसिव है, जैसे कि एप्पल प्रोडक्ट्स। इंडिया के टैक्स की वजह से और एप्पल के मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में ना होने की वजह से एप्पल प्रोडक्ट काफी ज्यादा महंगे होते हैं। लेकिन अब धीरे धीरे एप्पल इस पर काम कर रहा है। एप्पल का कोई भी प्रोडक्ट इंडिया में यू एस ए या फिर ऐसी कंट्री से ज्यादा महंगा है। फिर आते हैं न्यूट्रिशन बेस्ड सप्लीमेंट, ये सब भी इंडिया में काफी महंगे होते हैं। फिर इसी के साथ कुछ क्लोथिंग ब्रांड और शूज के ब्रांड भी इंडिया में एक्सपेंसिव हैं, इसलिए कुछ लोग जब दुबई या अमेरिका जैसे देशों में जाते हैं तो वहां से ये सब चीजें परचेज करते हैं। Next, gold. India में शादी को एक फेस्टिवल की तरह मनाया जाता है जिसमें लोग बहुत सारी रस्में फॉलो करते हैं। लेकिन एक ट्रेडिशन इंडिया में सबसे पॉपुलर है, वो है गोल्ड खरीदने का। लेकिन क्या आपको पता है इंडिया से सस्ता सोना दुबई में मिलता है। इंडिया में दस ग्राम सोने की कीमत पचपन हजार रुपए के अप्रॉक्स है, जबकि दुबई में अड़तालीस हजार का मिलता है। नेक्स्ट, क्या आपको पता है कि इस दुनिया में ऐसा देश भी है जो समुद्र का पानी पीता है? हाँ, आपने सही सुना। दुबई जैसे देश के पास तेल तो बहुत है लेकिन पानी बहुत कम है, इसलिए वहाँ समुद्र के पानी को पीने लायक बनाया जाता है। इसलिए वहाँ एक लीटर पानी की कीमत नब्बे से सौ रुपए के बीच है। पानी के बाद बहुत ज्यादा पीने वाली चीज कोल्ड ड्रिंक्स है। लेकिन क्या आपको पता है इंडिया में कोको कोला सबसे कम प्राइस में मिलती है और स्विट्जरलैंड में सबसे महंगी। स्विट्जरलैंड में तीन सौ एम एल कोक का प्राइस तीन सौ अठासी रुपीज है, जबकि इंडिया में तीन सौ एम एल कोक सिर्फ ट्वेंटी रुपीज में मिल जाती है। भाई ये तो आपको पता चल गया, ये तो ठीक है, लेकिन इन चीजों के अंदर क्या होता है ये देखकर आपका दिमाग हिल जाएगा। और क्या कभी आपने रेनबो का एंड देखा है? और चाइना के एक क्लासरूम में जितने कैमरेज होते हैं उन्हें देखकर आप पूरा दिन शौक में ही रहोगे। भाई ये वीडियो अल्टीमेट मजेदार है, तो इसे अब भी दबाओ और हाँ, ये वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना तो भूलना ही मत। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।